Dear students, BPSC के एग्जाम में अभी भी टाइम है, बाईस तेईस चौबीस दिन टाइम है। घबराना नहीं है, अपना बेस्ट तैयारी करें, अपना बेस्ट दें, कंसंट्रेशन के साथ स्टडी करें और जो 20 topics हम लोग ले रहे हैं इसे सबसे पहले कंप्लीट करें और तब अगर टाइम बच जाता है आपको अपने स्तर पर आप जो भी पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ें। लेकिन ये 20 21 टॉपिक, आज तो 21 हो गया है, इसे हर हाल में आप कंप्लीट करें। देखिए साइंस के आज 3 topics हैं और इससे कम से कम 2 क्वेश्चंस मिनिमम एक रखा हुआ है। अगर एक क्वेश्चन इन 3 topics से आ जाता है तो इसे हम अच्छे से करेंगे, मिनिमम एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। चलिए फिजिक्स का पहला टॉपिक जो आज हम लोग कर रहे हैं वो है कार्य, ऊर्जा और शक्ति, वर्क एनर्जी एंड पावर। और जब फिजिक्स जब भी हम लोग करते हैं यूनिट को जरूर ध्यान रखें, इकाई को लगातार हमें करते चलना है, रिवाइज करना है, याद रखना है। शक्ति की इकाई क्या है, ऊर्जा की इकाई क्या है। काइनेटिक एनर्जी बराबर हाफ एम बी स्क्वायर। अगर मास डबल कर देंगे वेलोसिटी पर क्या असर पड़ेगा, या एम जी एच होता है पोटेंशियल एनर्जी बराबर, हाइट को डबल कर देंगे तो पोटेंशियल एनर्जी पर क्या असर पड़ेगा। एक आइस ऊपर में कहीं रूफ टॉप पे रखा हुआ है, इसमें किस प्रकार की एनर्जी है। तो कार्य, शक्ति और ऊर्जा ये तीन आप करें। यहाँ पर एक बहुत अच्छा बॉक्स बना कर दिया हुआ है जो एग्जाम में आता ही आता है, और यह है ऊर्जा का रूपांतरण। मोटर किस प्रकार की ऊर्जा का रूपांतरण करता है, तो एग्जाम्पल के साथ ये ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी और डिवाइस जरूर आप करें। उसके बाद केमिस्ट्री में आज एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यह है मेटल, धातु। अब सबसे पहले इसका कैरेक्टरिस्टिक समझना, मेटल्स किस प्रकार के कैरेक्टरिस्टिक दिखाते हैं, भौतिक और रासायनिक। सबसे चमकीला होता है, सबसे मैलिएबल होता है, आघात वर्ध होता है, डक्टाइल होता है, तन्य होता है, ये इलेक्ट्रिक का गुड कंडक्टर होता है, ठीक है। ये किस प्रकार फ्री स्टेट में मिलता है, कौन है मेटल जो फ्री स्टेट में मिलता है, किस प्रकार के कंपाउंड बनाता है, तो आप करेंगे मेटल। ये हम आज आधा भाग दे रहे हैं, इसका दूसरा आधा भाग जो ओर्स या अयस्क के रूप में दिखाई देगा वो हम लोग कल करेंगे। उसके बाद हम लोग बायोलॉजी में एक टॉपिक रेगुलर ले रहे हैं जिसमें तंत्र, सिस्टम्स ऑफ द बॉडी कर रहे हैं। आज हम लोग कर रहे हैं कंकाल तंत्र, स्केलेटल सिस्टम। तो हड्डियों के सारे डिटेल्स, शरीर की जितनी भी हड्डियां हैं, टेंडन क्या है, लिगामेंट क्या है, फेस पे कितनी हड्डियां होती हैं, कान में कितनी हड्डियां होती हैं, सॉफ्टेस्ट हार्डेस्ट, सारे बोन्स आप करेंगे, कंकाल तंत्र आप करेंगे। उसके बाद हम लोग हिस्ट्री के 3 topics लेते हैं, ancient, medieval and modern. Ancient में आज हमने एक छोटा सा टॉपिक उठाया, 8वीं शताब्दी से लेकर 12वीं शताब्दी के बीच पूरे भारत में कुछ छोटे-छोटे वंश आपको दिखाई देंगे। यादव वंश, काकतीय वंश, चालुक्य है, गंग है, चालुक्य है, राष्ट्रकूट है, ये सब महत्वपूर्ण वंश आप करेंगे, कुछ छोटे और कुछ बड़े।
इनके संस्थापक कौन है, इनकी राजधानियां कहाँ हैं। अब चालुक्यों की तीन राजधानियां ये तीन क्षेत्रों से शासन कर रहे थे, वेंगी के चालुक्य, कल्याणी के चालुक्य और बादामी के चालुक्य। अब इनके संस्थापक आ जाता है और इनका क्षेत्र विशेष और कुछ प्रमुख कवि, राजकवि या कुछ महत्वपूर्ण युद्ध या अभिलेख, ये सब एग्जाम्स में आते हैं। तो ये यहाँ पर दो पेजेस दिए हुए हैं, इसे आप कर लें। छोटे आठवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी तक के छोटे बड़े कुछ महत्वपूर्ण वंश। उसके बाद मेडिवल इंडिया में आज हम तुगलक वंश ले रहे हैं। इसमें बेसिकली एमबीटी आप कर लें, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज तुगलक, इन दोनों से क्वेश्चंस बनते हैं। इसने राजधानी परिवर्तन किया, सांकेतिक सिक्के चलाए, क्राचिल अभियान किया। इसके समय कुछ महत्वपूर्ण विभाग स्थापित हुए मोहम्मद बिन तुगलक से संबंधित, और फिरोज तुगलक ने बहुत सारे नए विभाग स्थापित किए और बहुत सारे कल्याणकारी कार्य किए। साथ ही इसने सिंचाई पर बहुत सारी नहरों का निर्माण कराया और भी बहुत कुछ है। यहाँ पर आप करेंगे तुगलक वंश। उसके बाद आधुनिक भारत में हमने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक क्वेश्चन डेफिनेट वाला आज टॉपिक उठाया। इस टॉपिक को आप अच्छे से कर लेते हैं और आपको याद रहता है। एक क्वेश्चन यहाँ से भी ऑलमोस्ट डेफिनेट लगता है और ये है 19वीं शताब्दी के धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलनों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण संस्थाएं, जैसे सत्यशोधक समाज किसने स्थापित किया, बहिष्कृत हितकारिणी सभा या ब्रह्म समाज, आर्य समाज, थियोसोफिकल सोसाइटी, आर्य महिला आश्रम कहाँ स्थापित हुआ, किसने स्थापित किया, ये सब आप करेंगे 19वीं शताब्दी के सामाजिक सांस्कृतिक सुधार आंदोलन से संबंधित संस्थाएं और उनके वर्ष और उनका क्षेत्र विशेष। उसके बाद हम लोग पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और एक जीके का टॉपिक करते हैं। पॉलिटी में आज छोटा छोटा दो topics है और ये है महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ये किस प्रकार के अधिकारी होते हैं, कौन इन्हें अपॉइंट करता है, कैसे रिजाइन करते हैं, इनका टेन्योर कितना होता है, इनका कार्य क्या है। और फिर सीएजी आप कर लें, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ये भी कैसे अपॉइंट होते हैं, इनका कार्यकाल कितना होता है, पैंसठ और छः वर्ष, ये इनकी एलिजिबिलिटी क्या है, कौन सीएजी बन सकता है, उसके बाद कितने सालों तक रह सकता है, किसे रिजाइन करेगा, इनके कार्य क्या है, तो आप कर लेंगे अटॉर्नी जनरल और कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। लेकिन बीच में महाधिवक्ता, राज्यों का सबसे बड़ा न्यायिक अधिकारी महाधिवक्ता यानी एडवोकेट जनरल, तो ये भी आप कर लेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है आपके पेज में। उसका ज्योग्राफी में एक हम लोग महाद्वीप ले रहे हैं, इसमें कॉन्टिनेंट हम लोग कर रहे हैं आज सबसे महत्वपूर्ण और अपना एशिया महादेश, यहाँ की सबसे बड़ी नदी, सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट, सबसे बड़ा ज्वालामुखी, यहाँ की कुल जनसंख्या, पूरे विश्व का जनसंख्या और क्षेत्रफल, सारे डिटेल्स आप एशिया महाद्वीप पर करेंगे। और उसके बाद इकोनॉमी में आज हमने उद्योग लिया है, लेकिन उद्योग बहुत बड़ा टॉपिक है और बहुत हेजी है, जो बुक में यहाँ पर दिया हुआ है समझ में नहीं आएगा। एक पेज कम से कम कर लें। पहली औद्योगिक नीति कब आई, कौन थे उद्योग मंत्री, दूसरी कब आई, क्या उसमें घोषणाएं हुई, और फिर नवरत्न करें, महारत्न करें, मिनी रत्न करें।
उसके बाद जीके का एक टॉपिक आज हम लोग ले रहे हैं, तो दसवां टॉपिक होगा और ये टॉपिक है मानचित्र रेखाएं। आइसोबार, आइसोहाइलाइन, आइसोनेफ, यानी समान ऊंचाई वाले, समान लवणता वाले, समान बादलों वाली ऐसी रेखाओं को हम क्या कहते हैं, तो बड़ा अच्छा यहाँ पे दिया हुआ है। लेकिन इस पेज में कई और तथ्य बहुत इंपॉर्टेंट दिए हुए हैं, जैसे इंटरनेशनल बॉर्डर है या दूसरे भी प्रेस समाचार पत्र से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं और भी बहुत कुछ है। पूरा पेज आप कर लें, लेकिन फोकस करेंगे आप मानचित्र रेखाओं पर और ये इस तरह से आप करें कि ये छूटे नहीं। मानचित्र रेखाओं को आप कॉपी पे चाहें तो अलग से नोट कर लें, क्योंकि ये याद करने वाला है, रिवाइज करने वाला है। उसके बाद पांच छोटे छोटे topics हम लोग करते हैं जिसे हम सप्लीमेंट्री टॉपिक कहते हैं, पूरक कुछ ऐसे topics जिन्हें हमें करना चाहिए और ये बिखरे हुए हैं, तो इसे हम लोग डेली चार पांच topics लेकर कंप्लीट करने का प्रयास कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग गवर्नर जनरल कर रहे हैं। इसे आप अपने कॉपी में ज़रूर नोट करें डेट वाइज, क्योंकि हम लोग क्रमवार कर रहे हैं और गवर्नर जनरल से भी एक क्वेश्चन बनता है। आज हम लोग कर रहे हैं चार्ल्स मैटकॉफ। हम लोगों ने बेंटिंक तक किया था अठारह सौ पैंतीस तक। अठारह सौ पैंतीस से छत्तीस के बीच कुछ महीने चार्ल्स मैटकॉफ का शासनकाल रहा गवर्नर जनरल के रूप में। इस समय एक बड़ी घटना है जो एग्जाम में आता है और ये कि इन्हें भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहते हैं, लिबरेटर ऑफ इंडियन प्रेस, यहीं तक इन्हें रखते हैं। उसके बाद तत्काल महत्वपूर्ण है लॉर्ड ऑकलैंड, अठारह सौ छत्तीस से लेकर अठारह सौ बयालीस, आठ सालों का इनका फेज है। ये एक दो घटनाओं के लिए विशेष रूप से जाने जाते हैं और एग्जाम में इस पर ही प्रश्न आते हैं। ये अफगानों पर नियंत्रण के लिए जाने जाते हैं ऑकलैंड। इन्होंने अफगान युद्ध किया और अफगानों को नियंत्रित किया, फिर संधियां की और फिर इन्हें अपने कंट्रोल में ले लिया। तो ये सब किस क्षेत्र विशेष के लिए कौन गवर्नर जनरल महत्वपूर्ण है, ये एग्जाम्स में आया है। जैसे नेपाल के साथ हम लोगों ने देखा कि नेपाल के साथ सुगौली की संधि की लॉर्ड हेस्टिंग्स ने, उसके बाद लॉर्ड एमहर्स्ट ने बर्मा के साथ संधियां की, यांडबू की संधि, और यहाँ पर अफगानों के साथ महत्वपूर्ण संधि हुई। किसके समय? ऑकलैंड के समय। तो गवर्नर जनरल हमें इस रूप में याद रखना है कि किसने किस पर नियंत्रण पाया, किसने सहायक संधि की, किसने हड़प की नीति चलाई, ये सब यहाँ पर आपको दिखाई देगा। गवर्नर जनरल लगातार एक दो पॉइंट्स ही करना है और डेट्स इनके याद रखना है, ईयर। उसके बाद दूसरा टॉपिक हम लोग लेते हैं भारत का एक राज्य। तो हम लोग पश्चिमी घाट में मूव कर रहे हैं, तटीय क्षेत्रों में, यानी अरब सागर से लगे हुए पश्चिमी तटों पर। तो हम लोगों ने कर लिया केरल, मालाबार कोस्ट, कोंकण तट हम लोग कर रहे हैं जिसमें हम लोगों ने गोवा किया था। आज महाराष्ट्र कर लेते हैं और महाराष्ट्र के सारे डिटेल्स लेते हैं। भारत की पहली ट्रेन महाराष्ट्र में चली। थाल घाट, भोर घाट दर्रा महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में कुछ महत्वपूर्ण नेशनल पार्क हैं। जीरो माइल, देश का जीरो माइल नागपुर में है, महाराष्ट्र में है। किसके उत्पादन में महाराष्ट्र टॉप पे है, चाहे वो खाद्यान्न हो या मिनरल हो। जैसे प्याज में महाराष्ट्र टॉप पे है, चीनी में सेकंड पोजीशन है। तो महाराष्ट्र के महत्वपूर्ण जियोलॉजिकल, ज्योग्राफिकल, हिस्टोरिकल और कल्चरल कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं आप करेंगे। उसके बाद हम लोग करते हैं बिहार की एक नदी, हम लोग पूरब से पश्चिम चल रहे हैं, तो सबसे पश्चिम के आपको दिखाई देगी घाघरा नदी, जो तिब्बत से निकलती है और उत्तर प्रदेश से होते हुए बिहार में छपरा में गंगा के पास मिल जाती है। तो इस नदी का ओरिजिन करें, किन किन जिलों से गुजरती है बिहार के, किस बॉर्डर स्टेट को छूती है और फिर कहां पर जाकर टर्मिनेट कर जाती है। तो इतना बार भी कर लेंगे काफ़ी हो जाएगा। और उसके बाद हम लोग करते हैं एक व्यक्तित्व, बिहार के एक व्यक्तित्व। और अभी हम लोग बहुत महत्वपूर्ण व्यक्तित्व कर रहे हैं, जिसमें आज हम लोग कर रहे हैं अनुग्रह नारायण सिन्हा, यानी बिहार विभूति। चंपारण आंदोलन से लेकर संविधान सभा के गठन तक इनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। बिहार विभूति तो है ही, ये बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री हैं, डिप्टी चीफ मिनिस्टर, और पहले वित्त मंत्री। और भी बहुत कुछ है इनसे संबंधित, आप करेंगे अनुग्रह नारायण सिन्हा। और हमने एक बिहार का टॉपिक रेगुलर ऐड किया है, इसे हमें हर हाल में करना है, चूँकि करंट और बिहार निर्णायक होगा। आज जो हम लोग टॉपिक ले रहे हैं मात्र दो पेजेस का है और यह है बिहार एक झलक। आप जब भी बिहार विशेष कोई भी मैगजीन या बुक पढ़ते हैं, उसमें पहला पेज बिहार का जनरल नॉलेज टाइप का होता है, जो बिहार का एक झलक है, यानी बिहार का कुल क्षेत्रफल, बिहार का अक्षांश देशांतर, बिहार का राजकीय फूल, राजकीय पक्षी, ये सब बिहार एक झलक में आप करेंगे। और यहाँ से भी एक से दो क्वेश्चंस बन जाता है, तो इसे आप अच्छे से करें और ध्यान देकर करें। ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है बिहार स्पेशल में। और उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण सेगमेंट करंट अफेयर्स का, जिसमें हम लोग चार magazines कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग ये एसपीडी लेते हैं, जो नवंबर मंथ का लेटेस्ट है। इसमें आज हम लोग पेज नंबर अड़तीस से लेकर उनचालीस और चालीस मात्र तीन पेजेस कर रहे हैं, लेकिन इस तीन पेजेस में बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स दिखाई देगा, जिसमें स्टार्ट होगा सूचकांक से, इंडिसेस से। कल भी ये पेज था अड़तीस नंबर पेज, लेकिन आज हमने यहाँ से फिर से शुरू किया है, क्योंकि जितने भी इंडिसेस हैं या सूचकांक हैं, इसमें से एक तो आना ही आना है, तो इसका रिवीजन होना चाहिए। अगर आपने कल पढ़ लिया है, आज यहाँ से फिर से स्टार्ट लें। उनचालीस नंबर पे आर्थिक परिदृश्य है, ये भी इकोनॉमी से संबंधित, पूरे देश की इकोनॉमी, निर्यात है, आयात है, देश का औद्योगिक उत्पादन है, ये सब यहाँ पर आर्थिक परिदृश्य आपको दिखाई देगा। और फिर नेक्स्ट चालीस नंबर पेज पे आप जाएंगे तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। और उसके बाद हम लोग प्लेटफॉर्म से कर रहे हैं, जिसमें अक्टूबर तक का, सत्ताईस अक्टूबर तक का डिटेल्स है। यहाँ पर भी तीन पेजेस हम लोग ले रहे हैं, लेकिन अगेन यहाँ पर भी ये तीन पेजेस बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले तो स्वच्छता सर्वेक्षण है, लेकिन ये एक लाइन का नहीं है, एक आधा आधा पूरा पेज है और उसके डिटेल्स हैं। स्वच्छता सर्वेक्षण एक बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसके डिटेल्स आपको लेने होंगे। ये है उसको नेक्स्ट है, जितने भी महत्वपूर्ण बुक्स हैं और ऑथर्स हैं वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये तो सुपर टॉपिक हो गया, बुक्स एंड ऑथर्स, इसके डिटेल्स आपको लेना है। तो ये दो पेजेस में है और दो पेजेस में इसे आप कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम लोग परीक्षा मंथन का ये छियासठवीं bpsc से रिलेटेड एक वार्षिकांक टाइप का आया है, करंट अफेयर्स छियासठवीं bpsc लिखा हुआ है। इसमें आज हम लोग कर रहे हैं पेज नंबर अट्ठावन से लेकर 58 से लेकर 64 तक। और इसमें मूल रूप से विधि और न्याय है, यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के देश के न्यायालय के प्रमुख फैसले हैं, जैसे कि ओबीसी से संबंधित, दिव्यांगों से संबंधित, श्रम कानूनों से संबंधित या बाईसवें विधि आयोग से संबंधित। तो महत्वपूर्ण विधि और न्याय का यहाँ पर टॉपिक आपको दिखाई देगा। और उसके बाद हम लोग लास्ट में लेते हैं इस प्रतियोगिता दर्पण से कुछ topics, जिसमें हम लोग अभी कर रहे हैं नवंबर मंथ का 2020 का कुछ महत्वपूर्ण topics. पांच भाग में बटा होता है, सबसे पहले राष्ट्रीय और उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय। तो आज हम लोग दूसरा टॉपिक कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। अब ये मैगजीन अब तो नहीं मिलेगा, लेकिन बहुत सारे लोग प्रतियोगिता दर्पण लेते हैं, इतनी बड़ी संख्या में यह मार्केट में आता है, तो उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों के पास होगा। और जिनके पास नहीं है अपने फ्रेंड से या सर्किल से आप इसे शेयर कर सकते हैं। इसका करना है अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम और इसकी अपनी महत्ता है। बहुत सारे लोग इसके topics बड़े होते हैं तो भागते हैं, हम कहते हैं हेडलाइन आप कर लें। आज इसमें अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में बहुत ही महत्वपूर्ण आपको दिखाई देगा, जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ का पचहत्तरवां जो सत्र हुआ है वो है, टाइम पत्रिका का विश्व के प्रतिभाशाली व्यक्तियों का एक लिस्ट आया है, शंघाई सहयोग संगठन है, बहुत कुछ यहाँ पर है इंटरनेशनल करंट अफेयर्स का। तो ये था करंट अफेयर्स के चार magazines का 24 घंटे का आपका होमवर्क। आइए दो ऑब्जेक्टिव साथ में करना है, जो लूसेंट ऑब्जेक्टिव से आपको करना है, साइंस का आपको कंप्लीट करते चलना है। इसमें कोई टॉपिक या कोई भी सब्जेक्ट हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे हैं, आपको साइंस पूरा लूसेंट से ऑब्जेक्टिव से कंप्लीट कर लेना है। और उसके बाद हम लोग एक टॉपिक हिस्ट्री से ले रहे हैं, जिसमें आज हम लोग कर रहे हैं भारत में यूरोपियनों का आगमन। यूरोपियंस यानी पुर्तगाली, फ्रेंच है, डच है या ईस्ट इंडिया कंपनी है। तो पुर्तगालियों का आगमन, अच्छा यहाँ पर तीन पेजेस में दिया हुआ है, सारा महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव, इसे आप देख जाएं जितना आपको टाइम मिलता है। तो ये था आज का topics 24 घंटे के लिए। और इतना हो गया कि सबसे पहले आप इसे करें और टाइम मिले तो अपने फिर कुछ और topics पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ सकते हैं। Take care.